हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को GSMP clinic and news channel के अंतर्गत आज के खास वीडियो में मुंह के अंदर यानी मुंह मुंह के अंदर में एक होने वाले खास बीमारी का हम चर्चा करेंगे। इसका नाम है रैनुला म्यूकोसिल, यानी सिल एक जिसमें भी लग जाता है, जैसे हाइड्रोसिल, यानी आप समझ सकते हैं कि एक पानी सा बुलबुला सा यानी उठा हुआ, जिसमें एक तरह का कोई ना कोई आपका ये चीज़ कुछ फंसा हो, फंस के उठा हो, तो इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। सिल का मतलब होता है गुब्बारे के तरह फूला हुआ, उठा हुआ, आपको जीभ के नीचे में यानी माउथ के सरफेस एरिया के अंदर में यह बीमारी आपको देखने को मिलता है। बहुत सारे मरीज हमेशा कमेंट सेक्शन में ये पूछते रहते हैं कि कौन सी बीमारी है, तो हमने सोचा कि क्यों ना वीडियो एक हम डाल दें। ऐसी बीमारी को हमने एक बार लाइव किया था एक बच्चे का, जिसे हमने एक साल में आपको हमने ठीक किया था। आप इसे देख सकते हैं, ये कई रूपों में आपको मिल जाएगा देखने को। Ranula Mococele, Ranula Mococele इसका नाम है। इसी के नाम से आप सर्च करेंगे तो आप आ जाएगा। म्यूकोसिल के भी नाम से आपको रेनुला के नाम से ऊपर में देख सकते हैं, रेनुला म्यूकोसिल, इसी के नाम से आप सर्च करेंगे तो जितना आपको जानकारी चाहिए मिल जाएगा। तो आज के इसका उपाय एक सर्जरी ही, एलोपैथ के द्वारा सर्जरी ही किया जाता है, लेकिन कितना सक्सेस है नहीं है, इसमें सर्जरी तो बहुत कम ही सक्सेस होने का चांस होता है। अब इसमें कई मरीज डरे रहते हैं कि कहीं कैंसर ना हो जाए, लेकिन हम बता देते हैं कि कैंसर, कैंसर का शक जब आप करेंगे जब कोई भी आपका ये जो सिस्ट है काफ़ी बढ़ने लगे, ऐसे स्लेवरी ग्लैंड का ये आपको सबलिंगुअल स्लेवरी ग्लैंड का ये बीमारी है, और ये तरह ये आपको हमारे समय से पेट संबंधी बीमारी, मुंह का अच्छे से सफाई नहीं रख पाने के कारण आपको ये बीमारी होता है। ये आपको और विटामिन की कमी, सी की कमी, खून का में जो बहुत ज़्यादा इस तरह से इन आपको बैलेंस नहीं रहना, यानी पाचन में विकार, तरह तरह का एंजाइम का आपको नहीं निकलना, और ये किसी किसी ये ट्रोमा यानी इंजुरी के चलते भी होता है, और ये कई तो लिप बाइट करते रहते हैं इसे, इसलिए इस, इस तरह से आपका यहाँ पर सिस्ट बन जाता है, गांठ इस तरह से बन जाता है माउथ एरिया में। बहुत सारे कई डॉक्टर इसमें आपको calcarea fluor, thuja, acid nitric, acid nitric, बहुत सारे डॉक्टर अर्निका मोंट और एंटीम क्रूड, मर्कसोल, न जाने कितने प्रकार के दवा का सलाह आपको मिल जाएगा। लेकिन मेरा अनुभव है कि तमाम तरह का दवा देने के बाद में ये आपको Ranula Mococele में बहुत ज़्यादा फ़ायदा देखने में नहीं आता है। हमने एक साल तक एक बच्चे का ट्रीटमेंट किया था, आज से तीन साल पहले, और लाइव भी किया था। बच्चा जो था बिल्कुल एकदम पीला सा पड़ गया था, लेकिन उसका हमने साल भर ट्रीटमेंट किया तब जाकर ठीक हुआ। इसमें दवा का रूट रोगी को देखने के बाद ही समझ में आता है, कोई ज़रूरी नहीं है कि सबका एक ही तरह का इलाज हो, सभी का प्रॉब्लम अलग-अलग तरीके का होता है। लेकिन ज़्यादा रेनुला आपको म्यूकोसिल में ये आपको ये आपको बताया जाता है, जीभ के नीचे यानी माउथ के सरफेस एरिया में नीचे टंग है, इसके नीचे पाया जाता है। लेकिन किसी किसी को हम एक जीभ पर भी देखते हैं। तो सबसे बड़ी चीज़ है चिकित्सा में डॉक्टर का अनुभव। तो हमने अपने अनुभव से उनका दवा चेंज करके बदल करके हमने ट्रीटमेंट किया। छः महीना से आपको एक साल तक लगता है। ये ज़्यादातर लोगों को मन में भय रहता है कि कैंसर कहीं नहीं हो जाए। ये वास्तव में शुरुआती दौर में तो कैंसर आपको जैसा कुछ लक्षण इसमें नहीं दिखाई देता है, कैंसर नहीं है, लेकिन लेकिन मरीज को इसमें सावधान रहनी चाहिए। कोई भी इसमें आपको सिस्ट यदि म्यूकोसिल यदि आपका है बड़ा हो रहा है, बड़ा होने लगा रेनुला, तो ये, ये कहीं पर भी गांठ है, सिस्ट है, बड़ा होने लगा तो आपको ज़रूर सावधान हो जानी चाहिए और इसका बायोप्सी टेस्ट आप करा सकते हैं। इसमें ऐसे M R I, C T scan, ultrasound कराकर इसके बारे में देखा जा सकता है। कई तरह का जांच होता है। ये मेल फीमेल, बूढ़ा जवान बच्चा सबको होता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा फल का आपको यूज करना चाहिए, पाँच तेल मसाले से बचना चाहिए, शाकाहार का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा करें, ज़्यादा मांसाहारी खाना ना खाएं, इस तरह का कंप्लेन आ सकता है। और जो इसमें जो टूथ पाउडर है, इसमें दांतों की सफाई पायरिया की वजह से भी लगता है कि हो सकता है इन्फेक्शन बढ़ते बढ़ते दांतों से जा करके, और मुंह का अच्छे ढंग से साफ नहीं रहना, पेट का जो पेट का पाचन शक्ति है यानी लीवर का सभी का मिलकर गल ब्लैडर का अच्छे से फंक्शन को नहीं करना और हमेशा मसालेदार खाना खाना इस बीमारी का कारण हो सकता है। तो ये आपको कई तरह का आप देख सकते हैं, ये ग्लैंड से संबंधित सलाइवरी ग्लैंड आप देख सकते हैं। इसमें लार जो ग्रंथियाँ होती है, लार ग्रंथियाँ जो भोजन को क्या करती है, मुलायम सॉफ्ट बना देता है और उसे पचने में मदद करता है। किसी कारण से म्यूकोसील यानी म्यूकस, म्यूकस का जमा होना, बाहर न निकलना, ये जो ग्लैंड होती है हमें सलाइवरी ग्लैंड, लार ग्रंथि या तीन तरह की जो होती है मुंह में, ये जीभ के उसको सपोर्ट करने के लिए छोटे-छोटे कई आपको लार ग्रंथि या सलाइवरी ग्लैंड छोटे-छोटे सपोर्ट करने के लिए होते हैं। उनमें इन्फेक्शन की वजह से ये म्यूकस का अंदर में बैठ जाना, किसी कारण से नहीं निकलना, तो इसमें बहुत बड़ा जो एम एस है सर्जन है, एनाटोमी में बहुत ज़्यादा विशेषज्ञ का उपाधि लिए हैं सर्जन है, खास करके माउथ ई एन टी विभाग का, उनको उनसे ये थ्योरी को समझ सकते हैं। हम लोग फिजिशियन हैं, ये कैसे बीमारी ठीक होता है इसके बारे में ज़्यादा हमारी फोकस रहती है। तो आपका प्रश्न है ये, ये मुंह के अंदर में ये जो ये बड़ा बड़ा आप फोड़ा कहिए, बहुत लोग इसे मासा समझ लेते हैं, मासा नहीं है, इसका सही नाम है रैनुला Ranula Mococele, मासा न कहें, मासा मुंह में, जीभ के या मुंह के अंदर में इसको मासा नहीं कह सकते हैं। ये माउथ अल्सर वो जो प्लेन रहता है, लेकिन ये सील, जहाँ भी सील आपको लग जाएगा वहाँ पर थोड़ा सा उठा हुआ सूजन, पानी का मात्रा या कुछ भी कहिए, सिस्ट फूला हुआ रहेगा, गुब्बारे की तरह थोड़ा सा उठा हुआ, तो ये म्यूकोसील कहा जाता है। सील एक बीमारी होता है, हाइड्रोसील जैसे लगता है, हाइड्रोसील फूला हुआ रहता है, वही कहीं भी सील लग जाएगा तो आप समझ सकते हैं कि वहाँ पर क्या होता होगा। सील एक अध्ययन आप कर सकते हैं। तो मरीज को उससे ज़्यादा मतलब नहीं है, लेकिन हम उन्हें शॉर्ट में आपको इसको Ranula Mococele आपको बीमारी कहा जाता है और होम्योपैथिक दवा से 100% ठीक हो जाता है और लक्षण के अनुसार आपको ट्रीटमेंट लेनी पड़ती है। बहुत सारे लोग यूट्यूब चैनल देखकर कोई थूजा खाने लगता है, कोई एसिड नाइट्रिक खाने लगता है, कोई कैलकेरिया फ्लोर खाने लगता है, कोई सब मिलाकर खाने लगता है। तो ये इससे आपका निदान नहीं हो पाएगा, बल्कि आप अच्छे देख रेख में आप ट्रीटमेंट लेंगे तभी ठीक होगा। दवा का डोज क्या है, आपके सिम्टम कौन से चलेगा, कितने मात्रा में चलनी चाहिए, कितने दिनों तक चलनी चाहिए, और डॉक्टर का अपना निजी अनुभव जो आप ठीक किए हैं तो जो ठीक हो गया है हम उन्हीं का हमने आपको लाइव किया था। हम भी काफ़ी दिनों से इस पर शोध रिसर्च करते रहते थे और नए शोध रिसर्च के अनुसार ही ये बीमारी ठीक होता है। जब बहुत ज़्यादा ये बढ़ने लगे, घातक होने लगे, दर्द होने लगे, तो समझिए कि कैंसर की तरफ आप बढ़ रहे हैं। अगर स्थिर है, नहीं है, नहीं बढ़ रहा है तो कोई चिंता की बात नहीं है। फिर भी इस तरह के कोई भी गांठ गिल्टी टीबी और कैंसर का ही प्रतीक होता है। भले हर डॉक्टर के अपने अनुभव होता है, Ranula Mococele को सब लोग कैंसर नहीं कहता है, नहीं भी है, लेकिन ऐसा नहीं है। वो जो बच्चे का हुआ था इस ढंग का कंप्लेन, वो बिल्कुल पीला पड़ते जा रहा था और ये जब हमने ट्रीटमेंट किया बीमारी ठीक हो गया तो बिल्कुल उसका चेहरा स्वस्थ हो गया और चेहरे में लाली आ गई, पीलापन खत्म हो गया। यानी कि इस ढंग का बीमारी कैंसर का भी इंडिकेट करता है, मरीज को सावधान रहनी चाहिए। हम आपको दावे के साथ नहीं कहते हैं, मेरा जो अनुभव है बस आपसे इतना ही हम शेयर करते हैं। हर डॉक्टर की अपनी अपनी अनुभव होती है, तो हमने इसमें अनुभव करके देखा है कि लंबे समय तक होम्योपैथिक सिम्टम के आधार पर दवा दवा चलता है, डोज इसका सही होता है और इसमें अनुभव अनुभव बहुत मायने रखता है। तो इस तरह से आपको इस बीमारी को अब समझने में मदद मिली होगी काफ़ी।
ये बहुत जो विशेषज्ञ होते हैं, सर्जन होते हैं, एमडी किए रहते हैं, तो उन्हें एनाटॉमी का बहुत अच्छा ज्ञान रहता है। वो लोग इसको और डीप आपको जानकारी दे सकते हैं और हमारे अतिरिक्त आप कई वीडियो देख सकते हैं। लेकिन हमने जो जिस दवा से, होम्योपैथिक दवा से हमने ठीक किया है, हम फिजिशियन होने के नाते, तो जो हमने आपको ठीक किया है उसका हमने लाइव भी कर दिया है और ये बिल्कुल सौ प्रतिशत होम्योपैथिक दवा से ठीक हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा और जो इस इस जो बीमारी से डर रहे होंगे, ये आशा की किरण जगाएगी वीडियो और उनमें हिम्मत देगा कि आपका बीमारी बहुत ही बेहतरीन ढंग से होम्योपैथिक दवा से ठीक हो जाएगा। ऑपरेशन न कराएं, एलोपैथ में तो ऑपरेशन ही इसका एकमात्र उपाय रहता है, जो कि और जटिलता को जन्म दे सकता है और आपको फेरे में डाल सकता है। ऑपरेशन तो करके बाहर निकाल दिया जाता है, लेकिन उसका मूल कारण नहीं खत्म होता है। लेकिन अंदरूनी दवा देने से मूल कारण खत्म होगा, भविष्य में पुनः पैदा होने का डर नहीं रहता है। ये अंदर से दवा लेने के फायदे होते हैं। अब आप जैसा समझे, उम्मीद करता हूँ कि हमारे वीडियो का मकसद आप समझ गए होंगे, आपके प्रश्नों का उत्तर मिल गया होगा। जय हिंद, जय भारत।